कि आज कि हमारी इस क्लास में हम बात करेंगे कस्टम format t के बादे की कस्टम का क्या रोल–stem आपके सांद डिसकस करें कि सबसुक्रह जानते हैं कि कस्टम फर्मेटिंग का हम किस तरह से इस्तिमाल करते हैंया इसको एक पर जान लेते हैं किसी तरह के फॉर्मेटिंग को कस्टस्टमाइज करते हैं। लénergie को कि आम यहां चेक नम्बर लिखना है और चेक नम्बर ही लिखना हैंग से कि इसमें जीरो नहीं लगा हुआ जीरो कैसे लगाना है तो अमने छिल्एक कर लिया और चला गया कस्टम फार्मेट नंबर फार्मेट की कस्टम बाले पार्ट में यहां वान टू ट्री फॉर फाइट सिक्स टाइब हमने जिरो डाल दिया तो इस इस डिजिट को मेंडेट करें देकि ध्यान देखे इससे वीजवल है सिर्फ वीजवल है अगर मैं यहां पर 000085 कर दिया तो दोनों आपस में ब्रावर नहीं देखने में जैसा लग रहा है बर दोनों आपस में ब्रावर नहीं इसके पीछे रीजन क्या है इसके पीछे रीजन है कि यह वीजवल इसमें है 000085 लेकिन इसमें क्या है कि यह एक्ष्वल में है 000085 तो मुझे ऐसा चाहिए जो भीजवल ही नहीं और इसम ऐसा दे तो यहां हम करेंगे आपके टेक्स्ट टेक्स्ट फॉर्मुला कि स्वेक्ट करेंगे अग्जो हमने कस्तम फॉर्मैटिंग में कोड डाला है और सवयं सेम कोड हम यहां डालेंगे ठीक है जो हम अग्श्टम फॉर्मैटिंग में कोड डाला है 123456 6 time 0 अब यह 85 है अब यह 85 है यह 0085 है अब इसको मैंच हो जाएगा टेक्स्ट है मतलब यह टेक्स्ट फॉर्मेट में ओरिजिनल दिया है अब देखिए तो आगे है ठीक है ऩॉर्मेट में पीक है अब दो पर हाएगा जो है अब यह यहाँ यह विर वे उना है इसमुझ झाल झाल तो अगर माली चे मुझे अपना मुवाइल नंबर डालना है तो प्लस नाइन वन हम चाहते हैं कि प्लस नाइन वन और यहां पर हम अपना मुवाइल नंबर डालना है तो इस केस में हम इसको सेलेक्ट करेंगे कॉस्टम प्लस नाइन वन और फ्रीज में वान तो त्री फोर फाइव सिक्स नेट नाइन टाइम प्लस नाइन टाइम प्लस नाइन अब यहां देखें प्लस नाइन आइन आएन एक दो त्रीम विजित के बाद डाइश हो तो वान यहां पर एक दो तीम प्लस प्लस नाइन आइन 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 के दो गयां अगर कोई अकाउंट नंबर है तुमसे यहां अकाउंट नंबर डालना है मैं चाहता हूं कि अकाउंट नंबर डाले ह। कि यहां आप नौ डिजिट डाला आप दसमा डिजिट डाले और गारमा डाले तो आपको शो आपको कस्टम में और कुछ निकरना एक जीरो या एक हैस तो आपका नमबर दिखेगा तो नमबर आपका दिखेगा और सिफ दिखेगा 15 तर तो इस पर लिखेंगे जीरो में करन बॉर्ट हो जाए या 16 अबाद जितना इस लिखेंगे क्यों आपका जो कंप्यूटर है ओ कंप्यूटर आपका जो है मोर दैन 15 दिखेट कोड एजर नमबर स्टोर नहीं कर सकता क्योंकि उसकी कैल्कुलेशन नहीं कर सकता अगर पंदर डिजिट जिदना जिजिट आप ज्यादा डालोगे ओ आपको जिरो जिरो कर देगा अगर पंदर डिजिट से ज्यादा अलाना है आपको उसको टेक्स कॉम्मेट में आप जितना मर्ची उतना डिजिट डाल सकते हैं कि हमने कहीं पर हैस डाला तो हैस जिरो का फंदर गया है तो जैसे यहां पर नंबर डालतें फिप्टीन हंडेट लेकिन मुझे यहां पर सो फिप्टीन हंडेट नहीं करना है मुझे शो करना है MRP 15 है और ऐसा हमने लिख दिया इस पर हम किसी भी तरह की कैलकुलेशन नहीं कर सकते हैं इसके कोई भी कैलकुलेशन नहीं कर सकते हैं हम थाइप करें 1500 शो आपका दे रहे वी और पर शो करें MRP 15 है तो आपका कोई भी नंबर है तो किसी भी नंबर के आगे पीछे कोई भी करेक्टर एड़ कर सकते तो इंवर्टेट कमांद में ले और यहां भी लिखते हैं अगर मैं MRP के आगे पीछे हैश या जीरो ना लगाऊं तो सिर्फ MRP दीखे अगर मैं जीरो लगाता हूं तो नंबर को शो करने के लिए जीरो या हैस तो लगाना होगा अगर जीरो लगाता हूं सिंगर तो कोई फर्क नहीं करेगा अगर जीरो दिया जितना बार जीरो आप देंगे उतना डिजिट को मेंटें करेगा अगर डिजिट कम हुआ तो अपने अपने तरब से आगे हो जीरो लगा है और हैस में ऐसा कुछ नहीं है अगर आप जाएस दो बार दो या दस बार दो तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है तो जीरो हैस का पंदा समझ में आगे आपको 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 एक और एजामपल हम देते हैं यहां जैसे मुझे 15 रुपे 36 पैसे डालना है तो मैंने इसको क्या किया कस्टम में आया यहां पे हमने एक जिरो एक हैस डाला और यहां में हमने 15 रुपीज और 36 पैसा कर दिया ठीक है ठीक है कि अब इससे आपको कुछ इस तरह से लिखेगा अब बोलेंगे इसमें दो चीवे के आप एक जीरो एक हैस्तियों लगाए अगर मैं यहां पे दो जीरो करता है यहां पी कुछ फक नहीं पड़ता फक कर पड़ता है जब आप सिर्फ डेश्मन प्लेसिस दें जो जो फट रगता है न अगर मैं इस पे लुपीज फिप्टी पैसा इस वाशा ओट लग रहा है एक सिंगल जीरो में अगर देदूगा प्रफ प्रफ पैसा खरूंगा तो रूप फाइब दिखेगा जीरो फाइब नहीं दिखेगा इसलिए मैंने एक हैस जीरो के बार लगा जाए ताकि यहां पे जीरो फाइब लिगा है अब आप चलते हैं अब मैं यहां पी 25,000 लिखा हुआ है ठीक है तो मुझे इसमें क्या अब आइस सेपेटर लगाना है तब यहां से भी लगा सकते है या या फोट के जरिए भी लगा सकते है यहां है हैं है लेकिं मुझे माउंट इन थाउजिन में चाहिए मैं चाहता हूए हैं दो ए कि यहां पर सिर्फ लिख दूँग है ठीक है अब इसी में अगर मैं यहां पर के देता हूं लेकिन अगर बिलियर में है तो आप यहां कर सकते हैं जीरो कॉमा जुरो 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 और दबालो आप और पाइल फिप्टिसिक्स में एक इंडियन फॉर्मेट पे नहीं होता है एक यूएस फॉर्मेट पे चाहिए ठीक है ठीक है ठीक है अब इसमें आगे बढ़ते हैं उसके बाद हम देट आपे हम यहां पर अपना देट आते हैं अपने डेट के फॉर्मेट है इसको राज है लेकिन आप अधिन नहीं मैं खुद का डेट बनाओ अजब आप अजब आप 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 झाल झाल तो कस्टम में जाएए यहां पर होता है डी फूर होता है डी से आपका दे रहता है ठीक है अब यहां देखिए आपको फॉर आया अगर मैं यहां पर दो बार दीवी कर दो तो जीओ वन्टू फॉर्मटिंग आ रहा है अगर मैं तीन बार करूंगा तो क्या होगा यहां देखिए संडे मंडे होता है अगर जार बढ़ करता हूं तो फाइडे पूर आए अपनी हिसाब से जैसा मर्जियसा कर सकते हैं कि वाइस ब्रेक हो रही हैंगा अगर अभी ब्रेक में रुक रुक के बोलना हो या रफीद तूट रही है नहीं ब्रेक हो रही है अब यहां पर जो है तीन बार किया अब यहां पर अगर मैं वाई वाई कर देखिए कि जो होता है देट के लिए होता है एम जो होता है और वाई के लिए होता है तो आप अपने हिसाब से इसके यूज कर सकते हैं अब तो आप अब यह विए अब आप से टाइम है मारा यह आपको आवर है मिनत है अगर इसको अपनी साफ से फॉर्मेट करना चाहा है तो ताइम की फॉर्मेट तो है यहां हमारा एचेज होता है आवर के लिए इसस होता है मिनट के लिए एम होता है मिनट के लिए यह से के लिए एम पी एम करना चाहा है तो एम स्लैश पी एम स्लैश पी आप करेंगे यहां पर आजाए तीक है कि आवर में चीज और भी है जैसे कि मान लिए कि 45 गंटे 20 मिनट हमने किसी का कैल्कुलेशन दिया मुझे इसको शो करना है इसके मिनट में तो आप अगर यहां मेंने स्कॉर ब्रायकेट में मैं यहां स लिख दिया कि है अगर है टाइम हो फिर्फ बली नहीं होगा है मुझेनल दिखै जाकि हो जाहिए उस अर दुछ्ट में हमें आपनाना सब्सक्रता है टेक्स्ट इसको स्लेप दिया और इसमें हमने कर दिया इसको इसका इसमाल आप कर सकते हैं तो कस्तम फॉर्मेटिंग में आप जीरो डाल सकते हैं, हैश डाल सकते हैं, नमबर देख्षो करने के लिए, अब बात आके टेक्स का, कि करेक्टर डालना मालिज़े मुझे यहां पर IPT डालना है, तो इसके आगे पीछे MS लगाना है, तो करेक्टर कैसे उच करेंगे, तो इस के लिए ADDREAT होता है, जिसे कि मुझे अगान आगे लगाना है, M slash S और यहां पर आपने ADDREAT देख्षा, पीछे लगाना है, जिसे माल लीचे मुझे ADDAS देना है, तो मैं ADDAS का CITY आइं, PIN का PIN नूमर से इन है, तो ADDREAT यहां पर देख्षा, यहां पर देख्षा, यहां अब यहां पर जैसे F201 डाला, तो रहे देखिया है, आगे है सर, इसका इस्तमार रखते है, अब कस्तम फॉर्मेटिंग में और भी बहुत सारे चीज़ है, लेकिन उससे पहले एक आर्टिकल बढ़ना चाहिए, तो कि कस्तम फॉर्मेटिंग काफी इंपोर्टेंट अगर वी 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 प्रोगार्मिंग में जाते हैं, तो वहां आपको नंबर के किसी भी तरह की फॉर्मेटिंग करनी होगी, तो आपको कस्तम फॉर्मेटिंग के थ्रूर ही करना पढ़ाए, तो एक आर्टिकल है माइक्रोसॉफ्ट का, जो हर किसी आपको हम देते हैं, इसमें पढ़ने के लिए, तो आपको भी मैं वाटसप पर भेज रहा हूं, आप भी इस आठी को,